आज मैं आप सबके लिए लेकर के आई हूँ soya keema की recipe, जो कि खाने में बहुत ही testy और बहुत ही यमी लगती है। एकदम ढाबा स्टाइल आज मैं आप सबको बनाना बताऊंगी, जो कि इतनी testy बन कर के रेडी होती है दोस्तों कि अगर आप soyabean नहीं भी पसंद करते होंगे खाना तो इस तरीके से अगर बना करके खाएंगे तो ये आपकी फेवरेट बन जाएगी। हेलो दोस्तों, मैं हूं Mamta, evergreen foods with Mamta में आप सबका एक बार फिर से स्वागत करती हूं। कैसे हैं आप सब? आज मैं आप सबके लिए लेकर के आई हूँ एकदम बढ़िया और ज़बरदस्त recipe, soya keema की recipe, जो कि बहुत ही testy और बहुत ही यमी बनती है। आप इसे चपाती, पराठा, पूड़ी किसी भी चीज़ के साथ में खाएंगे, ये आपको आज बहुत ही ज़बरदस्त लगने वाली है। चलिए इसे बनाते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दस रुपए की जो soya चंक्स आती है उसे ही यहाँ पर मैंने लिया है। सिर्फ एक पैकेट ही काफ़ी है, चार लोगों के लिए ये पर्याप्त है। अब इसमें मैं यहाँ पर डेढ़ गिलास पानी ऐड कर रही हूँ और इसे बॉयल होने के लिए रख देंगे। साथ ही साथ इसमें मैंने तीन मीडियम साइज़ के टमाटर भी ऐड कर दिए हैं और इनको मैं साथ में बॉयल कर लूँगी। soyabean को बहुत ज़्यादा नहीं उबालना है, बस दो मिनट ही इसे बॉयल करना है। बस soyabean सॉफ्ट हो जाए इतना ही हमें इसे पकाना है और इसे तुरंत निकाल लेना है। soyabean हमें निकाल लेंगे अलग से और टमाटर को उसमें ऐसे ही रहने देंगे। टमाटर को पाँच मिनट के लिए और पकाने देंगे, यानी सॉफ्ट होने तक उसे और हम पका लेंगे। देखिए soyabean को मैंने इस तरीके से यहाँ पर निकाल लिया है। किसी छन्नी से आप इसे छान करके निकाल सकते हैं। अगर इसे आप ज़्यादा, बहुत ज़्यादा पका लेंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा ये पानी सोख कर लेगा और फिर वो उसका टेस्ट जो है सब्ज़ी में अच्छा नहीं आएगा। देखिए इसे छान करके निकाल लिया है। अब यहाँ पर नॉर्मल पानी मैंने ऐड कर दिया है और इसे हाथों से धो करके अच्छे से और बहुत ही अच्छे से इसे एकदम इसको निचोड़ लेना है। इसका पानी बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है। सारे soyabean को अच्छे से निचोड़ करके एक बर्तन में हम यहाँ पर निकाल लेंगे। मुट्ठी में रख करके आप इसे अच्छे से निचोड़ सकते हैं। ये काफ़ी ईज़िली इजी तरीके से ये इसका जो पानी है वो निकल जाता है। देखिए इस तरीके से, और हमारी जो सब्ज़ी है वो बहुत ही testy और यमी बनती है। देखिए इस तरीके से मैंने सारे soyabean को यहाँ पर निकाल लिया है और जो हमारे टमाटर है वो भी पाँच मिनट के बाद सॉफ्ट हो चुके हैं। इसे भी हम यहाँ पर निकाल लेते हैं। ठंडे होने के लिए इसे रख देते हैं। soyabean भी हमारा एकदम नॉर्मल हो चुका है। देखिए बहुत ज़्यादा इसे नहीं पकाया है मैंने और ये सॉफ्ट हो गए हैं, बस इतना ही पकाना है। फूल के थोड़े से ये अपने साइज़ से थोड़े डबल हो जाते हैं। अब इसे हम क्या करेंगे, एक मिक्सी जार में लेंगे और उसमें हम इसे पीस लेंगे। इसे एकदम पेस्ट नहीं बनाना है, बस इसे दरदरा पीसना है। देखिए इस तरीके से बहुत ज़्यादा इस बस दो मिनट ही सिर्फ हमें इसे चलाना है। बहुत ज़्यादा अगर आप इसे पेस्ट बना देंगे तो इसका keema जो है वो नहीं बन पाएगा। बस हमें कीमे जैसा इसका टेक्सचर लाना है। देखिए इस तरीके से।
अब चलते हैं अपने टमाटर की ओर। यहाँ पर मैंने तीन से चार जो हैं लहसुन की कलियाँ ली हैं, उसी मिक्सी जार में हम वापस से इसे पीस लेंगे। थोड़े से अदरक के टुकड़े लिए हैं और जो टमाटर बॉईल करके रखा था उसे भी हम इसमें डाल करके पीस लेंगे। आप चाहे तो छिलका निकाल सकते हैं या फिर छिलकों के साथ में भी इसे पीस सकते हैं। देखिए यहाँ पर मैंने सभी चीज़ों को डाल दिया है और इसका एक अच्छे से पेस्ट बना लेंगे। बहुत ही बढ़िया लगता है ये दोस्तों खाने में ये रेसिपी और बनाने में भी काफ़ी आसान है ये। बहुत ही इजी तरीके से ये बन करके भी रेडी हो जाता है। अब लेंगे एक पैन और उसमें मैंने लिया है दो बड़े चम्मच के करीब यहाँ सरसों का तेल लिया है और एक लेंगे यहाँ पर तेज़ पत्ता और आधा छोटी चम्मच मैंने यहाँ पर जीरा डाला है। अब इसे थोड़ा सा भून लेंगे हल्का सा। तीन से दो से तीन मैंने यहाँ पर जो है हरी मिर्च ली है, उसे बीच से कट कर लिया था और जो हमने टमाटर का पेस्ट बनाया हुआ था उसे भी हम इसमें डाल देंगे और इसे डालने के बाद थोड़ा सा मिक्स करेंगे। अब जाएगा इसके अंदर थोड़े से मसाले, जैसे कि एक छोटी चम्मच मैंने यहाँ पर धनिया पाउडर लिया है, आधी छोटी चम्मच मैंने यहाँ पर गरम मसाला पाउडर लिया है, बहुत ही थोड़ा सा आधी छोटी चम्मच के करीब जो है तीखी वाली लाल मिर्च ली है, थोड़ा सा हल्दी डालेंगे कलर के लिए और एक चम्मच मैंने यहाँ पर आप कोई भी रेडीमेड सब्जी मसाला यहाँ पर यूज कर सकते हैं, इससे इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। और ये रेडीमेड मसाला जो है आप कभी भी डाल सकते हैं, बहुत ही अच्छा बढ़िया टेस्ट इसका आता है। अब इस तरीके से हम इसे मिक्स कर लेंगे और स्वाद अनुसार यहाँ पर मैं नमक डाल रही हूँ। एक छोटी चम्मच यहाँ पर मैंने नमक भी ऐड कर दिया है। आप अपने टेस्ट के हिसाब से यहाँ पर नमक डाल सकते हैं। अब इसे हम दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे। बहुत ही अच्छे से ये और बहुत ही जल्दी भून करके रेडी भी हो जाता है। देखिए इसमें से मसालों में से तेल जो है वो बाहर आ गया है और काफ़ी अच्छा कलर भी आ गया है। अब इसे हम मिक्स कर लेते हैं। देखिए इस तरीके से अच्छे से इसे हमें दो से तीन मिनट के लिए भून लेना है मसालों को। और अब हमने जो अपना soyabean जो हमने ग्रेट करके रखा हुआ था उसे भी हम यहाँ पर मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो soyabean को जो है पहले से ऑयल में भून सकते हैं, भूनने के बाद इसमें ऐड कर सकते हैं, पर मैंने यहाँ पर नहीं भूना है। और इससे क्या होता है कि बहुत ही कम ऑयल इसमें लगता है, लेकिन ये तो भी उसी तरीके का टेस्ट इसमें आता है जिस तरीके से अगर आप फ्राई करके डालेंगे तो भी और इस तरीके से बनाएँगे तो भी आपको टेस्ट में ज़्यादा फ़र्क नहीं नज़र आएगा। और इसमें काफ़ी कम तेल में इस तरीके से बन जाता है। अब आवश्यकता अनुसार इसमें हम पानी डालेंगे और सिर्फ पाँच मिनट के लिए इसे ढक करके पका लेंगे। पाँच मिनट में ये सब्ज़ी आपकी रेडी हो जाती है। थोड़ी सी धनिया पत्ती यहाँ पर ऐड करेंगे। बहुत ही बढ़िया रेसिपी है दोस्तों, बहुत ही ईज़िली ये बन करके रेडी हो जाती है और बहुत ही यमी लगती है खाने में। आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, इस तरीके से ज़रूर बना करके देखिएगा। दोस्तों अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा।
यहाँ पर मैंने थोड़ा सा बटर डाला है और थोड़ी सी हरी धनिया की पत्ती डालेंगे। और देखिए हमारी एकदम यमी यमी Tasty Tasty sabzi जो है रेडी है। Soya की keema बहुत ही Tasty और बहुत ही यमी लगती है खाने में। Dhaba style soya keema veg एकदम तैयार है। बहुत ही Tasty और बहुत ही यमी रेसिपी है दोस्तों। बाय बाय दोस्तों, thank you for watching.